हाय गाइस, स्वागत है हमारा एक और नए ब्लॉग में। और आज हम चर्चा करेंगे कि पशुपालन व्यवसाय कैसे शुरू करें, कितने पशुओं से शुरू करें, और सारी जानकारी आपको वीडियो के माध्यम से बताएंगे। और पशुपालन शुरू करने के लिए आपको चुनाव करना होगा कि आपको पशुपालन गाय का करना है या भैंस का करना है। और यदि आप मेरा सजेशन चाहें तो पशुपालन में मुनाफा सिर्फ और सिर्फ गाय के व्यवसाय में ज़्यादा है और HF गाय ज़्यादा मिल्किंग करती हैं, ज़्यादा मुनाफा हमें देती हैं। बात करें कि पशुपालन की शुरुआत नए पशुपालक कैसे करें, नया युवा कैसे शुरुआत कर सकता है। शुरुआत हमें आ, कम पशुओं से करना होता है। और जैसा कि आप देख रहे हैं अभी हमारे शेड इतना मॉडर्न तरीके से नहीं बना हुआ है, क्योंकि आ, आ, मैंने शुरुआत करी है लगभग पिछले एक साल से। आ, मैं खुद आ, सारा संभाल रहा हूँ और पिताजी भी करते हैं, आ, साथ में मदद करते हैं, मम्मी भी मदद करते हैं। और देखा जाए तो हमारा शेड इतना मॉडर्न नहीं है, क्योंकि हम लोग शेड पे खर्चा नहीं किए हैं ज़्यादा। हमने ब्रीड पे थोड़ा सा फोकस किया है। ब्रीडिंग हमने परचेस करी है, देख सकते हैं आप, ये सारे पशु हैं, अच्छे ब्रीड के ख़रीदे हैं। और पशु का चुनाव आप सही करें, अच्छी ब्रीड का करें, पशु अच्छा हो। शुरुआत के लिए आपको शेड नॉर्मल बना लें। गाय को आ, बस रहने में कोई तकलीफ़ ना आए ऐसा शेड आप छोटा बना लें, कम खर्च का शेड बना लें। उसके बाद में आप पशुओं का चुनाव सही से करें, एक या दो पशु लेके आए, उन दो पशु को आप छः महीने, सात महीने या पाँच महीने आप उनको रखें और उनको मैनेज करें कि किस प्रकार से आपको समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है और क्या-क्या आपको समस्याएं आ रही हैं। उसके बाद में ही आप ज़्यादा पशु का सोचें। उससे पहले ऐसा नहीं कि आप दस पशु स्टार्टिंग में लेके आ जाएं तो आपको समस्याएं हो जाएं, क्योंकि दस पशु स्टार्टिंग में अपने इन्वायरमेंट में सेट करना बहुत ही मुश्किल काम होता है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि दस पशु में यदि दो पशु आपके बीमार हो जाते हैं या दो पशु एक्सपायर हो जाते हैं तो आपके जो दो पशु की लागत है वो उन पांच पशुओं से पूर्ति करने में थोड़ी सी कठिनाई होती है।
और हमारा नुकसान होता जाता है, आपका कॉन्फिडेंस थोड़ा सा कम हो जाएगा। वीक वीक कॉन्फिडेंस से फिर आप काम नहीं कर पाएंगे। तो आप पशु रखें तो अच्छी ब्रीड रखें और ख़ास ध्यान रखें कि पशु शेड और टेक्नोलॉजी पे ज़्यादा खर्चा ना करते हुए उन दो दो पशु के रख रखाव पे और ज़्यादा खर्चा करें। कहीं ना कहीं पशु को रखने में आसानी के लिए आप छोटा शेड बना लें। मिल्किंग मशीन नहीं खरीदें दो पशुओं में, क्योंकि मिल्किंग मशीन का प्राइस ही चालीस पचास हज़ार होता है। और यदि छोटी आप लेते हैं बीस तीस हज़ार की तो वो आपको ज़्यादा काम नहीं देगी। यदि आप अ, अभी नहीं लेते हैं, अभी हाथ से मिल्किंग करते हैं, तो कुछ समय बाद आप जब दस पशु लेके आएंगे तो आप बड़ी मिल्किंग मशीन ले सकते हैं, क्योंकि अभी खर्चा इतना करना थोड़ा सा अच्छा नहीं रहेगा। और पशु, दो पशु, तीन पशु से शुरुआत करें, धीरे धीरे आप पशु बढ़ाते जाएं, क्योंकि कम लागत में आपको मुनाफा अच्छा मिलेगा और कहीं ना कहीं आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। उसके बाद में यदि आपको समझ में आता है तो आप दस पशु, बीस पशु कर सकते हैं। यदि आपको उन दो पशुओं में लाभ नहीं होता है और नुकसान होता है और कहीं ना कहीं आपको लगता है कि आप काम नहीं कर पाएंगे या व्यवसाय अच्छा नहीं है, तो आप उसको ड्रॉप आउट कर सकते हैं और ज़्यादा नुकसान नहीं होता है, इजीली ड्रॉप कर सकते हैं। पर यदि दस बीस पशु आप लेके आ जाते हैं तो शेड, पशु, मिल्किंग मशीन, लेबर, और जब आपको लगता है कि नहीं यह व्यवसाय अच्छा नहीं है और आप उसको बंद करना चाहते हैं तो कहीं ना कहीं आपका लॉस ज़्यादा होता है, क्योंकि सारे पशुओं को बेचना आधी कीमत में, उसके बाद में मिल्किंग मशीन जो शेड पे खर्चा किया है वो भविष्य में काम आएगा, पर आज आपकी कॉस्ट तो लगती है। और जो खुली वगैरह काम नहीं आती हैं, आपका नीचे का फर्श काम नहीं आता है। और जब पशु अपन दो महीने तीन महीने अपने घर पे रोज रख लेते हैं और मिल्किंग कर लेते हैं तो उसके बाद में जो प्राइस होती हैं वो आधी रह जाती हैं। और जैसे आपने पशु एक लाख में ख़रीदा है तो उसके पचास हज़ार से ज़्यादा नहीं आते हैं, उसमें समस्या आती हैं उनको बेचने में। तो कहीं ना कहीं दो पशु से शुरुआत करें। जब आपके दो पशु सक्सेस हो जाएं तो कहीं फिर दो पशु लेके आएँ। ज़्यादा जानकारी के लिए हमें कमेंट करें, आ, हम वीडियो बनाएंगे, आपको जानकारी देंगे। आप अच्छे बड़े फार्म विजिट करें, जिससे क्या होगा कि आपको कुछ नॉलेज मिलेगा। वेटनरी डॉक्टर्स का परामर्श लें और यूट्यूब पे भी सर्च कर सकते हैं आप पशुपालन कैसे करें। और एक ख़ास बात आपके लिए कि धोखाधड़ी से बचे, ऑनलाइन पशु नहीं खरीदें। बहुत समस्या होती है ऑनलाइन पशु खरीदने में। हमेशा ही पशु खरीदने जाए तो किसी जो जान जो ज़्यादा जानकारी रखता हूँ पशु के संबंध में, उनको साथ में ले जाएं। और जो फ्रॉड लोग रहते हैं उनसे बचें। जो मंडी में आपको फ्रॉड व्यापारी मिलते हैं उनसे बचें। ऑनलाइन आप पशु परचेस नहीं करें, ना किसी के खाते में पैसे डालें। आप स्वयं जाएं, किसी को साथ ले जाएं, पशु खरीदें, अच्छे पशु खरीदें, रख रखाव सही करें, उसके बाद में ही आप dairy farm व्यवसाय करें। और आप एक साथ बड़ा ना करें, धीरे धीरे उसको बढ़ाएं। हम भी बढ़ाने वाले हैं, पर इतना जल्दी नहीं। अभी हम ग्यारह पशु पे आ चुके हैं। धीरे धीरे हम ग्यारह से बारह, पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस करेंगे। उम्मीद है, आशा है वीडियो पसंद आया होगा और आप पशुपालन व्यवसाय छोटे से शुरुआत करेंगे, ना कि बड़े प्लेटफॉर्म से। और ज़्यादा जानकारी के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करिएगा कि यदि आपको ज़्यादा जानकारी किस संबंध में जानकारी चाहिए। हम वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे, बेहतर जानकारी आपको देंगे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।